वर्तमान समय की सबसे बड़ी समस्या बन गई है मोटापा। फ्रेंड्स, आजकल मोटापा इतना ज़्यादा बढ़ता जा रहा है कि हर तीसरा व्यक्ति मोटापे का शिकार है। और मोटापे की सबसे बड़ी परेशानी यह है कि हम जैसे तैसे एक बार मोटापा कम भी कर लेते हैं, लेकिन जैसे ही हम डाइटिंग और एक्सरसाइज करना बंद कर देते हैं तो तुरंत यह वापस से बढ़ना स्टार्ट हो जाता है। यह मोटापे की सबसे बड़ी दिक्कत है। जब तक हम डाइटिंग करते रहेंगे तब तक तो वेट कंट्रोल में रहेगा, और जैसे ही हमने खाना पीना स्टार्ट किया कि वज़न फिर से बढ़ना स्टार्ट हो जाता है। तो फ्रेंड्स, ऐसे में क्या करें? और ख़ासकर लेडीज़ के सामने ये प्रॉब्लम सबसे ज़्यादा होती है, क्योंकि ना ही तो उनके पास घर के कामों में इतना वक्त होता है कि वो जिम ज्वाइन कर सकें, और फ्रेंड्स खाली पेट रहकर घर का काम भी नहीं किया जाता। तो चलिए फ्रेंड्स, आज मैं इसके लिए आपको एक बहुत ही बढ़िया सलूशन बताने वाली हूँ। फ्रेंड्स, क्या है कि जब मेरी डिलीवरी के बाद मेरे सामने भी यही प्रॉब्लम आ गई थी, तो मेरा वेट काफ़ी बढ़ गया था और मैंने एक बार वेट घटा लिया, लेकिन क्या हुआ उसके बाद जैसे ही मैंने खाना पीना स्टार्ट किया तो मेरा वज़न वापस से फिर से बढ़ना स्टार्ट हो गया। तो फ्रेंड्स, मैं गई अपने डॉक्टर के पास, तो उन्होंने मुझे इस चीज़ के लिए एक बहुत ही बढ़िया सोल्यूशन बताया, जिसे मैं आज के वीडियो में आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ फ्रेंड्स। तो उन्होंने जो चीज़ मुझे बताई उससे मुझे इतना अच्छा बेनिफिट हुआ कि एक बार वज़न कम होने के बाद मेरा वज़न दोबारा नहीं बढ़ा। सबसे बढ़िया खास बात इस नुस्खे की यह थी फ्रेंड्स। और उन्होंने मुझे एक घरेलू नुस्खा बताया, तो वही नुस्खा आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ फ्रेंड्स। तो करना क्या है, इसमें आपको ले लेना है एक गिलास पानी। ये मैंने पानी ले लिया है फ्रेंड्स। और इसके बाद इस पानी में हमें ऐड करना है एक चम्मच ajwain. ये देखिए फ्रेंड्स, ये मैंने ajwain को पानी में डाल लिया है और इसके बाद अच्छे से चलाते हुए हमें इसे पानी में भिगो देना है फ्रेंड्स। और पानी में भिगोना कब है फ्रेंड्स, ये काम हमें करना है शाम को सोते वक्त। और भिगोकर हमें इसे ढककर रख देना है पूरी रात के लिए। रात को पूरी रात जब ये ajwain पानी में भीगा रहेगा तो इसका पूरा असर पानी में आ जाएगा फ्रेंड्स। और जब हम सुबह उठें तो सुबह उठने के बाद हमें इसे छान कर पीना है फ्रेंड्स। इसे ना ही तो गर्म करना है और ना ही उबालना है। बहुत से लोग ये गलती करते हैं फ्रेंड्स कि ajwain को पानी के साथ उबाल लेते हैं, जिससे उसके औषधीय गुण जो है ना वो बहुत ही कम हो जाते हैं। तो डॉक्टर साहब ने मुझे यह बताया कि ajwain के को उबालना नहीं है पानी में, उसे सिर्फ रात भर के लिए सोक करना है, भिगोना है अच्छे से।
और सुबह छानकर खाली पेट सबसे पहले यही पानी पी लेना है। फ्रेंड्स फ्रेंड्स आप देखेंगे, आप कुछ दिनों तक ये नुस्खा करके ज़रूर देखें, थोड़े ही दिनों में आपका वेट अपने आप कम होने होने लगेगा। और इसके अलावा उन्होंने मुझे एक चीज़ और बताई जो यह थी कि शाम को छः बजे के बाद आपको कुछ खाना नहीं है। आप पी सकते हैं लेकिन खाना जो है छः बजे से पहले ही खा लें और शाम का खाना हो सके जितना हल्का खाएं। ज़्यादातर फल और सलाद शामिल कर लें उसमें। तो फ्रेंड्स आप देखेंगे कुछ ही दिनों में आपका वज़न धीरे धीरे अपने आप कंट्रोल में आ जाएगा। ये दो बातें आप फॉलो करते रहें। तो मेरी तरह फ्रेंड्स मुझे भी मोटापे की समस्या हो गई थी, आपकी भी ये समस्या दूर हो जाएगी हमेशा के लिए। एक बार आप इस नुस्खे को ट्राई ज़रूर करके देखें फ्रेंड्स। फ्रेंड्स वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक शेयर कमेंट ज़रूर करें और अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। ये नुस्खा बहुत ही सिंपल सा है फ्रेंड्स, लेकिन कारगर बहुत ज़्यादा है। इसमें ना ही बहुत ज़्यादा तामझाम करने हैं आपको और इसके फ़ायदे बहुत हैं। तो चलिए फ्रेंड्स आज के वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं फिर अगले वीडियो में। तब तक के लिए okay friends, thank you and bye bye.